तीनों मिलकर साजा तोर पर आयोजीत कर रहे हैं और आपको बता दे कि इस कारिकरम के मुख्य आते थे राश्ट्रपती रामनाथ कोविंध होंगे जबकि इस कारिकरम में देश के जो प्रधान नियाय धीस हैं चिफ्ट अफ इंडिया जश्टिस एन्वी रमन्ना वो पाठक हैं वो भी इस कारिकरम में शामिल रहेंगे सुप्रीम कोट के चार जज़ेस मोचूद रहेंगे तो राश्ट्रपती रामनाथ कोविंध का हेलिकॉप्टर जो है वो लेंड कर चुका है पोलो ग्राउंड पर और अब सुरक्षा इंतिजामों की वज़े से हमें भी इजाज़ा दी जा रही है बाकी पूरा रास्ता सील कर दिया गया है और जो पूरा रास्ता जिन रास्तों से राश्ट्रपती रामनाथ कोविंध को गुजबना है बेहत कूपसूरती के साथ का जाया गया है गाड़िया धुली गई हुई है इसके साथ साथ पूरे रास्ते को बैनर, पोश्टर और होर्डिंग्स के जरीए पाट दिया गया है ताकि राष्टपती रामनात कोविन जब यहां पहुंचे तो उन्हें इस बाद का एहसास हो सके कि वो अपने शहर में पहुंचे हैं चुकि इलाहबाद हाई कोर्ट में ही जो बार काउंसिल उत्तर प्रद आज वो एक बार फिर से पहुंचकर ताजा करने की भी कोशिश करेंगे बिलकुल मोहीन आपके जरीए हम तस्वीरे अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं यह जो इस वक्त जिस जगह पे आप खड़े हैं जैसा कि आप भी बता रहे कि यहीं से काफिला राष्ट्रोपती का गुज़रेगा तीसरा यह दौरा है से पहले दो दौरे भी हो चुके हैं और देखा जाए तो तीन महीने में तीसरी बार यूपी दौरे पर महा महीन है जी बिल्कुर निश्चे तोर पर कहा जा सकता है कि कुछ महीनों पहले वो अपने ग्रहनगर कानपूर पहुँचे थे कानपूर से वो लखनव तक गये थे और ट्रेन के सरीय वाये थे और दूसरी बार पिछले महीने हमने देखा था जब राष्ट्रपती उत्तर प्रदेश आये थे लखनव गये थे लखनव से बस्ती गये वहां से आयोध्या में उनका कारेकरम हुआ था और आज उनका तीसर कारेकरम है कुछी महीनों के अंदर तो आज तीसरी बार आ रहे हैं और उत्तर प्रदेश में खासकर प्रयागरा जा रहे हैं जिसे मिनी राजधानी कहा जाता है उत्तर प्रदेश में लखनव के बाद दूसरा सबसे महत्रपूर जगह है कानून के छेतर में जुड़े रामनात कोविन दा रहे हैं यहां पर सुबा साड़े दस बजे वो पहुंच चुके हैं और आपको बता दे कि शाम साड़े पांच बजे तक उनको रहना है तकरीबन साथ घंटे तक वो शहर में रहेंगे और यह खास मौके के लिए खास इंतिजाम किये जा रहे हैं और इसी चौराहे से होते हुए सीधे सरकिट हाउस जाएंगे वहां कुछ दिर आराम करेंगे और आराम करने के बाद वो वापस इलाबाद हाई कोर्ट के करकरम में आएंगे जहां दो घंटे तक उन्हें तमाम खास मेहमानों के साथ जो आज का खास और मुख्य समारो है उसमे उन्हें शामिल होना है